यदि आप एक csc vle हैं या as a C S C V L E काम करने वाले हैं आने वाले टाइम में, तो ये वीडियो आपके लिए है। इस वीडियो में आज हम देखेंगे किस तरीके से आप अपने csc के डिजिटल सेवा पोर्टल में अपना वॉलेट में पैसा को ऐड कर सकते हैं, क्योंकि csc में किसी भी काम को करने के लिए आपको, आपको पैसे की ज़रूरत पड़ेगा, तो आपको पैसा सबसे पहले ऐड करना होगा अपने वॉलेट में, csc का वॉलेट में पैसा ऐड करना होगा। तो आइए हम देखते हैं। सबसे पहले चलेंगे csc का डिजिटल सेवा पोर्टल पे। डिजिटल सेवा पोर्टल को लॉगिन कर लेंगे। यहाँ लॉगिन पे क्लिक करेंगे। लॉगिन करने के बाद ये डैशबोर्ड खुल जाएगा डिजिटल सेवा पोर्टल का, जिसमें इसमें सर्विसेज हैं, बहुत सारे सर्विसेज हैं, आप देख सकते हैं। लेकिन हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं किस तरीके से अपने वॉलेट में पैसा को ऐड कर सकते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले यहाँ आएंगे वॉलेट में। वॉलेट में जाएंगे हम यहाँ ऐड मनी पे। ऐड मनी पे क्लिक करने के बाद आपको इस तरीके से यहाँ दिखा देगा। सबसे पहला है कि यहाँ है कि एक बार यदि आप पैसा ऐड करते हैं तो वो रिफंडेबल नहीं होगा, और इसमें आप मेंटेन, अ, मैक्सिमम एक लाख तक मेंटेनेंस कर सकते हैं वॉलेट में, csc का डिजिटल सेवा पोर्टल का वॉलेट में। इसमें एक चीज़ और है, एक चीज़ समझने वाला है कि देखिए यहाँ ये जो है ये पीजी चार्ज, यानी कि जो आप ट्रांजेक्शन करते हैं उसका चार्ज कटता है। यदि आप सौ रुपये का चार्ज, अ, ट्रांजेक्शन करेंगे, इसमें ऐड करेंगे तो आपको नब्बे पैसा कटेगा। यानी कि अगर आप सीसी एवेन्यू की तरफ से कर, तरफ से करते हैं तो आपको ninety, zero point nine zero के परसेंट के हिसाब से पैसा कटेगा, एक्स्ट्रा पैसा कटता है। यदि पे यू मनी के माध्यम से करते हैं zero point six four percent extra कटता है आपको। तो चलिए आपको आगे दिखाते हैं कि किस तरीके से कर सकते हैं। आप यहाँ ऐड मनी है, इस पर क्लिक करना है। ऐड मनी पे क्लिक करने के बाद ये रिडायरेक्ट कर देगा। और एक चीज़ और ख्याल रखेंगे कि यदि आप पैसा को ऐड कर रहे हो तो उस टाइम आप पेज को रिफ्रेश ना करें या फिर आप बैक बटन को प्रेस ना करें, नहीं तो आपका पैसा फंस जाएगा। और ये सेशन पाँच मिनट में एक्सपायर हो जाता है, तो उसका भी ख्याल रखें। सबसे पहले आप कितना पैसा ऐड करना चाहते हो यहाँ पे लिखेंगे। मैं यहाँ फाइव हंड्रेड अभी ऐड करके आप लोगों को दिखा रहा हूँ। यहाँ सीसी वेन्यू में ज़्यादा पैसा कटता है, इसलिए मैं यहाँ पे पे यू मनी पे क्लिक करूँगा। पे, पे यू मनी पे क्लिक करने के बाद यहाँ कुछ भी रिमार्क दे देना है, कुछ भी लिख दे सकते हैं, इसमें कोई वो नहीं है। इसके बाद सबमिट पे क्लिक करना है। यहाँ फिर आ गया है, आप डेबिट कार्ड से करना चाहते हैं, नेट बैंकिंग से करना चाहते हैं या यूपीआई से करना चाहते हैं। यदि आप यूपीआई से करना चाहते हैं तो इतने सारे ऑप्शन हैं आपके पास। यदि आप नेट बैंकिंग से करना चाहते हैं तो इतने सारे ये जितने भी बैंक है, आप जिस, जिस भी बैंक का आप नेट बैंकिंग यूज़ करते हैं उसका भी यहाँ, चूज कर सकते हैं। इसके बाद अब यदि आप डेबिट कार्ड से करना चाहते हैं तो डेबिट कार्ड का यहाँ नंबर डालेंगे, यहाँ डेबिट कार्ड का नंबर डालेंगे, यहाँ कौन सा एक्सपायरी डेट डालेंगे, ये सीवीवी डालेंगे जो बैक साइड में होता है। इसके बाद इसके नाम से कार्ड है वो यहाँ पे डालेंगे। इसके बाद प्रोसीड पे क्लिक करेंगे। चलिए मैं यहाँ भी करके दिखाता हूँ।
कार्ड नंबर डालने के बाद यहाँ पे ऑटोमेटिक से सिलेक्ट ले लेगा। इसके बाद एक्सपायरी डेट डालना है, सीवीवी नंबर के बाद कार्ड होल्डर नेम, इसके बाद प्रोसीड पे क्लिक करना है। प्रोसीड पे आगे करने के बाद यहाँ आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी चला जाएगा, जिसको आप तीन मिनट के अंदर जिसको आपको डालना होगा। ओटीपी आ गया है, मैं इसको फिल कर लेता हूँ। इसके बाद कंप्लीट पेमेंट पे क्लिक कर देना है। पेमेंट सक्सेसफुल करके आ गया। यहाँ भी शो कर दिया 500 जो अभी ऐड किया सो। इस तरीके से आप ऐड कर सकते हैं और इसका समरी देखना होगा तो आप यहाँ से समरी पे क्लिक करके आप समरी सारा देख सकते हैं कि आपके वॉलेट में कितना बैलेंस है अभी। आप यदि आपके पास कोई ऑपरेटर है तो ऑपरेटर के कितना, ऑपरेटर के अकाउंट में कितना बैलेंस है, एलोकेटेड कितना है। एक चीज़ और मैं अभी यहाँ पे आपको बताने वाला हूँ, ऐड मनी में जाने के बाद यदि आप सीसी एवेन्यू को चूज करके आप पेमेंट करते हैं, अपने वॉलेट में ऐड करते हैं पैसा को, तो ये आपको zero point nine zero percent extra पैसा काट लेता है आपके बैंक अकाउंट से। लास्ट टाइम मैं इसको किया था सीसी एवेन्यू के माध्यम से, तो 500 ऐड करने के बाद ये पैसा काटा था five hundred four rupees fifty पैसा। और इस टाइम अभी 500 ऐड किया हूँ तो उसमें केवल मेरा बैंक से 500 ही कटा है, एक्स्ट्रा पैसा, ये चार्जेस नहीं कटे हैं। तो आप इसका ध्यान रखेंगे कि आप पेयू मनी का सेलेक्ट करके आप पेमेंट करेंगे। उम्मीद करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए और इस तरीके का और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।